नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs YouTube चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन और General Awareness की तैयारी करवाई जाती है, तो आप लोग जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप लोगों की बहुत ही डिमांड थी कि सर एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताया जाए कि dfccil में क्या रहने वाला है, ताकि जो है सी बी टी टू की तैयारी कर पाएँ। तो बहुत ही यहाँ पर जो है क्रिप्स में और बहुत ही यहाँ पर एनालिसिस करके मैं ये वीडियो ला रहा हूँ। थोड़ी बहुत देखिए कट ऑफ में ऊपर नीचे हो सकती है, तो उसको माफ़ करिएगा मुझे, क्योंकि देखिए हम जो है आपके डेटा के अनुसार प्रीवियस ईयर एनालिसिस के अनुसार क्वेश्चन पेपर देखकर ये वीडियो ला रहे हैं। तो बस आप लोगों को वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो देखिए, सबसे पहले अगर मेरे बारे में जानना चाहें तो मैं डी ट्रिपल एस बी के थ्रू टेक्निकल असिस्टेंट पे जो है जॉब कर रहा हूँ। तो क्योंकि लोग पूछते हैं कि तुम क्या कर रहे हो, कटअप बना रहे हो, इस तरह से, तो मैं पहले अपना छोटा सा जो है यहाँ पर संक्षिप्त विवरण दे दिया और आगे बताऊँगा कि मैंने भी dfccil का एग्ज़ाम निकाला था 2021 में, लेकिन मैंने ज्वाइनिंग कर लिया, तो इस वजह से जो है मैंने जो है सी जो यहाँ पर aptitude टेस्ट था उसको मैंने नहीं दिया था। तो इस तरह से इसको देख पा रहे होंगे कि dfccil। अब देखिए, इसमें हम ऑपरेशंस एंड bd का सिर्फ कट ऑफ यहाँ पर जो है डिस्कशन करेंगे। एक्सपेक्टेड कट ऑफ 2018 और 21 में कट ऑफ कितना गया था, 2021 में कितने लोगों ने फॉर्म भरा था, 2018 में कितने लोगों ने फॉर्म भरा था, इस बार कितने लोगों ने फॉर्म भरा है, सभी डेटा हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो देखिए, आप हमारे telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, यहाँ पर pdf मिल जाती है आपको, कुछ अपडेट भी दी, दे दी जाती है जिसको हम वीडियो के माध्यम से नहीं ला पाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मेरे बारे में यहाँ पर देख लीजिए, जो कि मैंने 2021 का जो एग्ज़ाम हुआ था, मेरा नाम देख सकते हैं रोशन कुमार, यहाँ पर रोल नंबर भी मैंने डाल दिया है। executive operations and bd का एग्ज़ाम मैंने दिया था, जिसमें या-, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मेरा जो यहाँ पर मार्क्स था दोस्तों वो था इक्यासी पॉइंट दो पाँच नंबर, इक्यासी पॉइंट दो पाँच नंबर रैंक था यहाँ पर देखिए 1321 ऑल ओवर इंडिया में, और कैटेगरी में था 570। और यहाँ पर मैं जो है ओबीसी कैटेगरी से, ध्यान रखिएगा ओबीसी कैटेगरी से मैं जो है C, C B A T that is a computer based aptitude test के लिए क्वालिफाई कर गया था, लेकिन मैंने एग्ज़ाम नहीं दिया था। तो इस तरह से थोड़ा सा इसको ध्यान रख पाएंगे। अब देखिए यहाँ पर 2000 जो यहाँ पर 18 का जो यहाँ पर डेटा है, तो 18 में एग्ज़ाम हुआ था, तो देखिए उस समय जो है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 109 सीटें थी, 109 सीटें थी, तो वही जो है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 109 सीटें थी। और 2018 में देखिए मात्र 46,472 लोगों ने फॉर्म भरा था और यहाँ अपीयर हुए थे 26,000 लोग। तो इस तरह से अब कट ऑफ देखिए कितना गया था, तो ये आपको कट ऑफ है क्योंकि लोएस्ट जो है, क्योंकि हाईएस्ट नंबर लाने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं अनरिजर्व का एक कट ऑफ है आपको दोस्तों 120 नंबर में, 120 नंबर में कट ऑफ है। तो देखिए 73.5 गया था। उसके बाद एससी का गया था 63.75, एसटी का गया था 62.25, ओबीसी का देखिए 68.75 और एक सर्विसमैन का गया था 51.75। तो क्या ये कट ऑफ जो है अब देखिए 2021 में देखिए जहाँ छब्बीस हज़ार मात्र एग्ज़ाम दिए थे और यहाँ पर जो है चालीस हज़ार के आसपास फॉर्म भरे थे, लेकिन 2021 का जब यहाँ पर फॉर्म भरा गया तो एक यहाँ पर देख पा रहे हैं एग्जीक्यूटिव ऑपरेशंस एंड बीडी का, देखिए एक लाख चालीस हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा था, एक लाख चालीस हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा था। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कि बहुत ही बढ़ोतरी हुई सीटें, लेकिन यहाँ पर 109 से हो चुकी थी दो सौ सैंतीस, दो सौ सैंतीस सीटें हो चुकी थी। तो इस वजह से अब देखिए यहाँ पर जो है आपको कटअप का मैंने देखिए उस समय भी प्रेडिक्शन किया था, क्योंकि उस समय मेरे पास दूसरा चैनल था। तो आप देख पा रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर जो है प्रिपेयर फॉर नौकरी जो मेरा दूसरा चैनल था, इस पे देखिए चार अक्टूबर को अट्ठाईस सितंबर को एग्ज़ाम हुआ था इसका, दैट इज़ ए यहाँ पर dfccil executive operations and BD का तीस सितंबर को जूनियर एग्जीक्यूटिव का पेपर था, तो मैं भी उस समय एग्ज़ाम दिया था। तो इस वजह से देखिए चार अक्टूबर को मैंने यहाँ पर अपने जो पुराने चैनल पे एक्सपेक्टेड कट ऑफ का यहाँ पर वीडियो बनाया था, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे अभी भी इसको सर्च करेंगे यूट्यूब पे प्रिपेयर फॉर नौकरी dfccil expected cut off, तो ये आपको मिल जाएगा। तो देखिए मैंने उस समय भी एक्सपेक्ट किया था कि कट ऑफ कितना जाएगा। तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों कि मैंने कट ऑफ एक्सपेक्ट किया था कि अनरिजर्व का अस्सी से पचासी गया गया था कितना, ये देखिए यहाँ पर मैंने ऑफिशियल लगा दिया है, अस्सी से पचासी के बीच में बोला था, चौरासी पॉइंट सात पाँच कट ऑफ गया था। ओबीसी का देखिए सतहत्तर से बेरासी मैंने बोला था, तो यहाँ पर देखिए अस्सी गया था, अस्सी पॉइंट पाँच। एस सी का देखिए सत्तर से बहत्तर बोला था, तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि एस सी का पचहत्तर गया था, तो थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ोतरी। एस टी का देखिए जो है लगभग गया था। तो इस तरह से मैंने जो एक्सपेक्ट किया था, तो इस तरह से आप देखिए फुल कट ऑफ यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। तो इतना जो है कट ऑफ गया था 2021 का, ध्यान रखिएगा एक कट ऑफ है 2021 का, किसके लिए, तो सी बी ए टी के लिए, that is the computer based aptitude test, और आठ गुना कैंडिडेट को ही यहाँ पर मात्र शॉर्ट लिस्ट किया गया था। तो इस तरह से आप थोड़ा सा 2021 का आप डेटा आपके सामने हो गया। अब देखिए पूरा डिस्कशन करते हैं 2023 में। तो देखिए 2023 का जो dfccil का एग्ज़ाम हुआ है, तो देखिए सीटें दो सौ सैंतीस थी, इस बार दो सौ पैंतीस है, दो सीटें यहाँ पर कम है, कोई ज़्यादा अंतर नहीं है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर पिछले साल की तुलना में फॉर्म आधा यहाँ पर जो है डाला गया है, एक लाख चालीस हज़ार से सीधे बहत्तर हज़ार फॉर्म आ चुके हैं, जहाँ 2021 में एक लाख चालीस हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा था, 2023 में सीधे बहत्तर हज़ार। तो क्या कटअप भी आधी जाएगी? नहीं, कट ऑफ आधी नहीं जाएगी दोस्तों। ऐसा नहीं होता कि आधा लोगों ने फॉर्म भरा है तो आधा कट ऑफ चला जाएगा उससे, तो ऐसा मत सोचिए। तो देखिए बहत्तर हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा था, तो यहाँ पर सत्तर परसेंट के आसपास जो है अटेंडेंस होती है माना जाता है। तो यहाँ पर पचास हज़ार लोगों ने, मान लीजिए कि पचास हज़ार लोगों ने यहाँ पर एग्ज़ाम दिए होंगे। यहाँ सिर्फ और सिर्फ मैं executive operations and BD की हम बात कर रहे हैं। तो पचास हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा था। और देखिए यहाँ पर मैंने अपने जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर मैंने पोल करवाया था, जिसमें मैंने पूछा था कि आप कितने मार्क्स जो है गेन कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर अस्सी परसेंट, अस्सी नंबर से ऊपर लाने वाले सिर्फ दस परसेंट है और वोट कितने हैं तो यहाँ पर तीन सौ तेईस। तो यहाँ पर देखिए बत्तीस लोगों ने यहाँ जो है तकरीबन यहाँ पर 80 नंबर से ऊपर लाए हैं। तो क्या 80 कटअप जाएगा? नहीं। तो यहाँ पर देखिए 75 से 80 के बीच में यहाँ पर 10 परसेंट। तो देखिए मेरे पास डेटा यहाँ पर कम लोगों ने जो है यहाँ पर डाले हैं। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कि ज़्यादा जो है कैंडिडेट 323 लोगों में से सिर्फ 10 परसेंट लोग हैं जो 80 से ऊपर ला रहे हैं, 75 से ऊपर 10 परसेंट ला रहे हैं। तो उसके बाद देखिए जो 70 से 74 के बीच में 14 परसेंट है। तो देखिए सबको यहाँ पर 70 से ऊपर नंबर आ रहे हैं जितने जो है कट ऑफ चाहिए। तो इस तरह से जो है थोड़ा सा अंदाज़ा आपको मिल गया होगा। अब देखिए सिलेक्शन प्रोसेस, तो अब देखिए थोड़ा सा इस बार पैटर्न में चेंज किया गया है, क्योंकि अब सी बी टी वन होगा, फिर सी बी टी टू होगा। सी बी टी वन से सी बी टी टू में जाने के लिए 20 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कि अब यहाँ पर कैंडिडेट भी ज़्यादा बुलाया जाएगा, तो यहाँ पर कट ऑफ पे उस पर प्रभाव पड़ेगा। और देखिए ओवरऑल हम देखिए यहाँ पर 20 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, फिर जो है 8 गुना कंप्यूटर बेस्ड aptitude टेस्ट के लिए, और फिर equal to the number of candidate इसके डीवी के लिए। तो देखिए 20 गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर जो यहाँ पर एग्ज़ाम हुए थे उसमें 100 नंबर का हुआ था, जिसमें मैथमेटिक्स या न्यूमेरिकल एबिलिटी 30 नंबर, General Awareness 15 number, general science 15 number, logical reasoning and general intelligence 30 number, knowledge about railway and dfccil 10 number, total 100 number का। और देखिए नेगेटिव मार्किंग भी वन फोर्थ है, इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब देखिए, अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रख पा रहे होंगे कि टोटल मार्क्स जो है यहाँ पर जीके, जीके देखिए इतना भी डिफिकल्ट नहीं था कि आप 15 में से 8 स्कोर नहीं कर पा रहे होंगे। इस स्लाइड को ध्यान से देखिएगा। तो टोटल देखिए अगर 235 कैंडिडेट, दो, 235 सीटें हैं, 20 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा तो करीब सैंतालीस सौ यहाँ पर स्टूडेंट होते हैं। तो ध्यान रखिएगा सैंतालीस सौ स्टूडेंट को ऑपरेशन एंड बीडी में सी बी टी टू देने का मौका मिलेगा। ध्यान रखिएगा सी बी टी टू देने के लिए सैंतालीस सौ लड़कों को बुलाया जाएगा। तो देखिए जीके में 15 में से 8 नंबर लाना यहाँ पर आसान था, यानी कि ओवरऑल पेपर हम देखें तो इजी टू मॉडरेट लेवल का था, क्योंकि बहुत सारे मेरे जो फ्रेंड अभी दे रहे हैं, जूनियर जो हैं, तो वहाँ पर Reasoning में उन्होंने 30 में से 30, aptitude में 30 में से 30 स्कोर किए हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर 30 में से 25 यहाँ पर रखा है, aptitude में भी 30 में से 25 रखा है, लेकिन यहाँ पर कैंडिडेट 30 में से 30 ला रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर 10 नंबर का फासला तो ऐसे ही हो गया, लेकिन मैंने एक नॉर्मल जो है कैंडिडेट को यहाँ पर रख के मैंने माना है कि अगर वो एग्ज़ाम निकालने के लिए सक्षम है तो 30 में से 25 लाएगा। तो दोनों में 25-25 हो गया। देखिए रेलवे मैंने जो पढ़ाया था उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आए थे, तो इस बार भी आपको सी बी टी टू के लिए भी पढ़ाऊंगा, तो बस चैनल को आपको जरूर सब्सक्राइब। तो देखिए 10 में से 5 तो लाना आसान था।
और साइंस में क्या पंद्रह में से दस नहीं ला सकते थे? ला सकते थे। टोटल अगर इसको करते हैं तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे टोटल सेवेंटी थ्री मार्क्स आसानी से ला सकते थे। आसानी से कहने का मतलब है आसानी से, इतना से कम अगर ला पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं मानिए कि आप रेस से बाहर होंगे, रेस से बाहर होंगे और आपको फिर से जो है थोड़ी सी जो है रेस्ट लेके फिर से तैयारी करने की ज़रूरत है। देखिए इसमें सी बी टी वन भी निकल जाएगा तो सी बी टी टू में आप फंस जाएंगे। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा आपको यहाँ पर हताश नहीं होना है, आपको और मेहनत करनी है, क्योंकि इतना से कम नंबर ला रहे हैं तो आप जो है यहाँ पर रेस से बाहर हो जाएंगे। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कि इतना नंबर तो आपको लाना अनिवार्य है। अब देखिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना होगा, जिसका आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। जी हाँ, आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। तो यहाँ पर देखिए अनरिजर्व का तिहत्तर से अठहत्तर नंबर जाएगा, तिहत्तर से अठहत्तर नंबर जाएगा। उसका देखिए ओबीसी के लिए सत्तर से चौहत्तर, जिनका देखिए इससे ऊपर आ रहा है अपने अपने रेस्पेक्टिव कैटेगरी में। और देखिए अगर तिहत्तर से ऊपर आ रहा है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के हैं, तो आपको सी बी टी टू की तैयारी करनी चाहिए। और वैसे नहीं तैयारी करनी चाहिए कि लगे हुए हैं, ज़ोरों शोरों से करनी चाहिए ताकि आप एक सीट ले सकें यहाँ पर। तो मेरा जो है मानिए तो अगर तिहत्तर से ऊपर आ रहा है तो आप ज़ोर शोर से लग जाइए, बिना कोई झिझक के और बिना कोई और एग्ज़ाम की तैयारी किए। सिंगल एग्ज़ाम पे फोकस करिए, आपको तीन से चार महीने में आपको जो है एक जॉब हाथ में होगी। देखिए एससी का सड़सठ से सत्तर नंबर, एसटी का पैंसठ से अड़सठ नंबर, ईडब्ल्यूएस का अड़सठ से बहत्तर नंबर, एक्स सर्विसमैन का साठ से बासठ और पीडब्ल्यूडी का पचास से पचपन। इतना आ रहा है तो आप लोग जो है अपने रेस्पेक्टिव कैटेगरी से अगर ऊपर, यानी कि अपर लिमिट से अगर ऊपर आ रहा है, तब तो आपको डेफिनेटली जो है तैयारी करनी चाहिए। अगर नीचे वाले से आ रहा है तो भी आपको तैयारी करनी चाहिए, और अगर अनरिजर्व के जो मार्क्स हैं उससे ऊपर आ रहे हैं तो डेफिनेटली करना चाहिए। सेवेंटी थ्री मैंने यहाँ पर एक जो है आप लोगों के लिए बॉर्डर लाइन रखी है कि सेवेंटी थ्री से ऊपर आ रही है तो आपको डेफिनेटली सी बी टी टू की तैयारी करनी चाहिए। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो था आप लोगों के लिए, बहुत ही मेहनत करके बनाई गई है। देखिए कुछ गड़बड़ी हो सकती है कट ऑफ में ऊपर नीचे, लेकिन मैंने अपने जितने एक्सपीरियंस था, पास्ट एक्सपीरियंस, अपना तैयारी का अनुभव, अपने जॉब का अनुभव, सभी को मैंने इसमें कुछ जो है प्रीवियस ईयर का डेटा को एनालिसिस किया, टेलीग्राम पे आप लोगों का पॉल देखा, सभी कुछ जो है चेक करके यहाँ पर आपको वीडियो लाने की कोशिश की है। कुछ गलती होगा तो माफ़ कर दीजिएगा, अन्यथा वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।